पिन नहर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा हााँ, हाँ, हाँ! couples, मोची, ये द्रिशी क्यों दिकाई अए, बॉम्म, मैं यू गज मुखन पर वार करना इतना सरल नहीं गज मुखन पर गज मुखन थे भिवादा जा उर्य पिवादा थे दी प्रैस्टिक उर्य जार धूंगे गजिया थे इन वेर पंधों पड़ाई। पर आक्रम तो सत्य में सराहनी है. माया भी नहीं, वास्तविक युद्ध करना होगा तुम्हें. इतना सास है तुम्हें, गजबुकान? दस्ता हस कर रहे हो तुम, जिसका दंड तुम्हें मैं दे कर ही रहूंगा. जेस्ट जेस्ट कोई नहीं आएगा बीच में. अभी भी कुछ सावर्थ उसेश है, तो आप अपने प्राणों के साथ उसे भी खोने के लिए तयार हो जाओ तुम्हें. इस वार मैं तुम्हारे वार के लिए तयार हूँ, गजबुकान? यहाँ! यहाँ! यह दुष्ट अब क्या कर रहा है? यह दुष्ट अपनी दुष्टता से नहीं चुकते. इस दुष्ट का जुमख नेपूने अपने मायावे परवतों का अभाहन किया. देव से ना पती कुमार कारतिके. बेर बंधों को इस परवतों के विशह में तनिक भी ज्यात नहीं. इससे फूर्व की वो इस विशह में कुछ भी ज्यात कर पाएं. असाहायता की गुहार लगाएं. यह अशुरी मुख ही ने अपने मुख में निंगल लेगा. यही वो क्रोंच परवत है, जिसके विशह में नारत जी ने हमें बताया था. इसे भीतर से नहीं भेदा जा सकता. इसे बाहर से नश्ट करने के लिए अब तो भाया कारतिके को इस युद्ध में उतरना ही होगा. क्या हुआ पालक? तुम्हारे साहयक युद्धा तो अध्रिश्य हो गए. इंद्र और उसके देवता तुम्हारी कोई साहयता नहीं कर सकते. अब तो तुम्हें मुझ से अकेले ही युद्ध करना होगा. हाहाहा! शिक्र बदाए ब्रह्मदेव, क्या लिखाए इस पंचांग में? संकट! भूर संकट आने वाला है तुम्हार। क्या नहीं, क्रिड़ा है ये मेरे लिए और इस क्रिड़ा का अंच मैं ही करूँगा, शेक्र. ये तुम्हें नहीं, अब में तो तुम्हारा हैंकार बोल रहा है कज्वक। तुम्हारा ये एहंकार है। तुम्हारे सर्वनाश का कारण बनेगा। ये भयंकर युद्ध, अब उस दुष्ट गजमुखन की मृत्यूं के साथ ही थमना चाहिए। ना युद्धा भीजेते तुमने। सभी क्रॉच परवत में बंदी बने हैं। मैं चाहूँ तो तुम्हे भी बंदी बना सकता हूँ। अब इस गुफा को भीतर से ही भंग करेंगे हम। अब इस गुफा को भीतर से ही भंग करेंगे हम। हमारे प्रहार से उत्पन ध्वनी ने हमें ही विचलित किया नहीं ब्राता, नहीं यहां से पहार निकलने के लिए हमें उस पर प्रहार नहीं कोई अन्य उपाई सोचता होगा यहां तो सब कुछ मायावी प्रतीत हो रहा है यहां का अद्वार कुछिक शणों के लिए खुलता है हमें तभी यहां से बाहर निकलना होगा तुम्हारे योद्धा क्रोंज के भीतर तो प्रवेश कर गए है किन्तो वो बाहर नहीं आ पाएंगे दुरभाग्य है उनका वो इस सत्य को नहीं जानते वो जितना प्राज करेंगे रांच उनको अपनी उतने ही अंधेरी गुफा में ले जाएगा जहां होगा संगटों का एक और पहार बाहर नहीं और फीतर पहुच गए हैं सावधान द्राताओं स्वाइम को सुरक्षेट करो जेश्ट अब तो ये संपूर्ण अच्छा धंपर ही गिर रही है हमें यहां से लोटना होगा किन्तु उसके लिए इस द्वार का खुलना भी आनिवार्य है परन्तु भ्राता हमारे पास समय शेश नहीं है मैं रोकूंगा इसे भ्राता तुम समझाओ परन्तु भ्राता आपको छोड़कर नहीं जा सकते हैं हम आप भ्राता हम आपको छोड़कर नहीं जा सकते ये तुमारे जेश्ट और मुख्य से रभबती का अदेश है, जाओ! किल तु भाता? मैंने कहा जाओ! क्हुम से तुमारे कि राओा येिड़ स्टान स्टान को चे अस्ला habrी के! अब हम तब तर हुए लावा पर तैरती इन शिलाओं पर हैं अब भीट हो गए धीरू और दुर्बाली संकत में अपने स्वामी का स्मरन करते हैं किन्तों कोई लाव नहीं कोई उनकी रक्षा नहीं कर सकता क्योंकि आप वो ऐसे विशेले स्थान में प्रवेश करेंगे जहां बड़े से बड़े विशेले जीव भी उस थान की विशेली वास्त में जीवेट नहीं रहमाते अब तुम्हारे नव योद्धाओं के साथ भी यहीं होगा पालक अब तुम्हारे पास दो ही विकल्प हैं क्या तो अपनी योद्धाओं की रक्षा करते हुए मृत्यों के मुख में जाओ या यहां रुपकर मेरे हाथो मृत्यों का ग्रास बनो शीग्र चुनाव करो निलने तुम्हारे हाथ में है कहीं वो उस लावा कक्ष में दब ते लावा में डूबने वाले तो नहीं पार कर पाना इतना सरल नहीं होगा कहीं भाया कारती के वीर बंधों की रक्षा ही तो भीतर ना चली जाएं आप ही ने कहा था ना इस क्रॉंच परबत को भीतर से नहीं भीदा जा सकता फिर वो भीतर ना उलच जाएं भाया उचे चुनाव करें यही आशा तो मुझे भी है कि मारने वाले से कहीं बड़ा होता है पचाने वाला कज्वक किन्तु तुम्हारे अंत के उपरांत दोस्त क्योंकि एक योध्धा का प्रथम धर्म होता है अपने शत्रु को पराजित करना जिसे मैं निभाऊंगा और फेर अपने योध्धाओ को भी मुक्त करूंगा अधबोद वालखो गिंतु तुम्हे युद्यके नियम भनी भांती याथ है तो आप मेरी सक्ति का भी परिच है प्राप करने के लिए तैयार हो जाओं तो योध्धारंब करने से पूर मैं तुम्हे भी दो में से एक विकल चुनने का अधिकार देता हूँ या तो वीर योध्धाओं एवं अन्य देताओं को मुक्त कर फर्मपत स्विकार करो अन्य था युद्ध में अपने अंत के लिए तैयार हो जाओ युद्ध करूंगा मैं गजमुखान पीछे हाटना नहीं युद्ध करना जानतर हूँ हाह हाँ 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 तुष्टेस रेखा को खीच करें, हम दोनों के मद्ध की दूरी बढ़ा रहा है, तो फिर भी मेरे वार से नहीं बच पाएगा ये, खुद हम पे नहीं कज मुझ के इन आफ्तों को रोकना हुका मजे ये बार तो मेरी औरी बढ़ा रहा है, इसले बारत समझना भूर की मेरी, तौर शक्तिशारी प्रहार करना होगा मुझे इतनी दुर्भावना असुरों के प्रती, कि सत्य देखने में आप असमर्ध हो गए प्रम्मदेव, काल की बात कर रहे हैं, जबकि हमने देवताओ को ही नहीं, स्वयम देवराज इंद्र के पुत्र को अपना सेवक बनाया है, तौर शक्तिशारी प्रम्मदेव, काल की बात और स्वयम आप भी तो हमारे समक्ष प्रस्तुध होने पर विवश है, ब्रम्मदेव असुर समराट, बंदी देवता, देवराज के पुत्र, आपकी इच्छा के बंदी है अब मैं भी विवश हूँ, आपका आदेश मानने के लिए किन्तु ये पंचांग, ये पंचांग आपके अधीन नहीं है ये तो वही दिखाएगा, जो सत्य है, जो होने वाला है और इसकी अनुसार संकड में है आपका ब्राता मेरा रत बहाया, तो तुम्हें रत से निक्त कर दूँगा सावधान ब्रह्मदेव, और एक शब्द सुनना नहीं चाहता गो पुत्र, ब्रह्मदेव भविश्य दिखा रहा है उसे गंभीरता से लो, सावधान हो जाओ गजमुग के लिए सहायता भेजो महान असुरेंद्र इस समय राजभवन में नहीं है अभी तु क्रॉंच परवत के निकट बने अपने शस्त्रगार में युद्धा भ्यास कर रहे है युद्ध कोशल तो असुरेंद्र अपने बाल काल से ही सीख रहा है अस्त्रो जिद्ध कला में निपुन हो गया है वो मेरा आदेश उस तक पहुँचाओ जाकर वो अपनी पिदा की साहिदा करे और श्रिक्रे मुझे विज़े का समाथार त्राफ त्राफ स्वामी, स्वामी मैं अपने पुत्र के विवा को लेकर अति उत्साहिद थी और मैंने तो अपने पुत्र वधुओं को भी ढूंड लिया था जो पूर्व जन्ट से ही उसकी प्रतीक्षा कर रही थी एक ओर देवराजिंद्र की पुत्री डेव सेना है चिंता मत कीजे माता प्रभु कुमार कार्थिके स्वैम गए है भ्राता जयंद को लाटाने और वो उसे सुरक्षित वापस लेकर आएंगे और दूसरी ओर है कुमारी वल्ली मैं आप दोनों को एक वचन देता हूं कि आपके अगले जनम में जब सभी परिस्तितियां उचित होंगी मैं आप दोनों से विवाह अवश्य करूंगा कि तो वो तो अपने विवाह उतसफ के भाग बनने के स्थान पर युद्ध पूमी में बहाँ भयंकर असुर का सामना करने के लिए विवाश है इस छोटे से आघात से तनिक भी विचलित नहीं हुआ हूं मैं विजय प्राफ्त करोगे तुम मेरे विरुद्ध इसकी आशा त्याग दो बालाक आशा नहीं आपे तो पूर्ण विश्वास है मुझे विश्वास अच्छा होता है बालाक के इन तुमकी विश्वास सर्वनाश की ओर ले जाता है मेरे इस्वाए हाँ ने तो नाहीं के सुदर्शन चक्र को रोक कर ठाम लिया था उसके सामने तुपरे ये पार गया है स्वयम तुमारे नाराण भी मेरा बाल मांखा नहीं कर पाए तो थुप वालत मुझे क्या हानी पहुँचाओगी और देखो वालत ग्रांच परवत की अलानिमा बता रही है कि तुमारे नायों धा शीखर लावा की गहनाई में खोने जा रहे है तो भीतल हो और यहां तुम सबका एक साथ संथ होगा हाहाहा तो आजागागा, तो श्यत्त्त माया वासोर प्यूद्के प्रते चरूमे माया कप्रेयो का वा सखकरे का हाहाहा ये मूर्ख गजमुखन भूल गया? अभी कुष्ण पहले ही तो भाहिया ने उसकी माया को नश्ट किया था, तो उन पर माया की प्रयोग का कोई लाव कैसे होगा? नहीं गजमुखन ना तुम्हारी ये माया मुझ पर सफल होगी और नहीं वेर बाहू और उसके पराक्रमी वेर योद्धा भ्राताओं का कोई आनिश्ट होगा हमें पुना अवसर देखकर इस द्वार से बाहर जाना होगा कि दू पराता, यदि वहाँ कोई इससे ही बड़ा संकट हमारी प्रतिक्षा में हुआ तो अपने पराक्रम पर विश्वास रखो भराता, जब तक श्वास है तब तक हम पराजे नहीं मानेगे प्रतिक्षि को प्रमान क्या गज्मक देख लो, मेरे वीर योद्धा तुमारे उस लावा के संकट को टालने में सफल रहे है नहीं, उन्होंने संकट टाला नहीं है अपी तो और गहरे संकट में उलज गए है कें तो तुम उनकी नहीं अपी जिंता करो तुम्हारा अंध प्रत्यक्षि लूप से तुम्हारे सामने खड़ा है हाहाहा जिब मेरी द्रश्टी वस्तवे गज्मक पर है तो मुझे अन्य मायावी गज्मक की चिंता करने की क्या वश्कता है पालक, तुम भूल कर रहे हो मैं ही हूँ वस्तवे गज्मकन नहीं, मैं हूँ वस्तवे गज्मकन पालक, मैं हूँ वस्तवे गज्मकन ये सब ही वस्तवे गज्मक से अधिक प्रकाशित है हाँ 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 बड़ी से बड़ी माया और बड़े से बड़ा बल भी विधी के विधान को चुनौती नहीं दे सकते